जय हिंद दोस्तों, मैं Gufran sir आप सबका अपने YouTube channel M G exam cracker पर स्वागत करते हैं। गोल लकड़ी का आयतन कैसे निकालते हैं, यानी कि गोल लकड़ी का C F T, C F T means cubic feet, जिसे हम हिंदी में घन फीट भी कहते हैं। तो घन फीट हम कैसे निकालते हैं किसी भी गोल लकड़ी का, इसके रिगार्डिंग, इसके संबंध में हमने एक वीडियो डाली थी, वो थी कि गोल लकड़ी का सी एफ टी कैसे निकालें। तो आज हम बात करने वाले हैं कि जो उस दिन हमने फार्मूला बताया था निकालने के लिए, उस फार्मूले में हमेशा क्या होता था कि जैसा कि आप देख सकते हैं फार्मूला की गोल लकड़ी का आयतन, तो गोल लकड़ी का आयतन बराबर गोलाई गुणे गोलाई गुणे ऊंचाई, ये फार्मूला होता है। लेकिन आपने अगर वो वीडियो देखी होगी तो इस फार्मूले में एक चीज़ मिसिंग है, वो ये है कि अपान में टू थ्री जीरो फोर से भाग, यानी कि जब गोल लकड़ी का आयतन निकालते हैं तो टू थ्री जीरो फोर यानी कि तेईस सौ चार से भाग क्यों करते हैं, तो हम इसी के संबंध में जानेंगे कि आखिर तेईस सौ चार से क्यों भाग करते हैं और इसका फार्मूला कैसे बना। पहली बात कि जो इसमें गोलाई होती है हमेशा उसको इंच में मापते हैं और जो ऊंचाई होती है उसको हमेशा फीट में लेते हैं, ये रूल है, तभी हम इस फार्मूले का प्रयोग कर सकते हैं। आइए, गोलाई जिसे हम परिमाप भी कहते हैं, इंग्लिश में सरकमफ्रेंस। अब देखिएगा, अगर कोई भी गोल लकड़ी है तो उनमें आपको कितनी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, तो आप हमेशा पाएंगे दो चीज़ें देखने को, एक तो उसकी हाइट होगी, दूसरी गोलाई। हाइट एच जिसे डिनोट करते हैं, और जो इसकी गोलाई होगी उसी को हम क्या कहते हैं, परिमाप। तो इसका जो परिमाप होगा, तो सबसे पहले जो परिमाप का सूत्र होता है दोस्तों, जिसे हम गोलाई कहते हैं, सरकमफ्रेंस यानी कि सी बराबर टू पाई are. किसी भी अगर गोल वृत्त है जिसे गोल है तो उसे हम वृत्त कहते हैं, तो वृत्त का जो परिमाप होता है वो सी बराबर क्या होता है, टू पाई are. तो यहाँ पर हमें देखना है, यहाँ पर तो हमें लकड़ी का क्या निकालना है, आयतन, यानी कि कैसे सेफ्टी निकाला जाए। तो आयतन निकालने के लिए जो गोलाई होगी, अब मान लीजिए ये गोल लकड़ी है तो इसके बीचों बीच से जो किनारों तक की दूरी होगी उसे हम क्या कहते हैं, आर, स्मॉल are से रेडियस, जिसे हम हिंदी में त्रिज्या कहते हैं। तो यहाँ पर जो त्रिज्या होगी उसे हम आर कहेंगे। तो गोलाई बराबर सी बराबर टू पाई are. अब देखिएगा, जब हम आयतन निकालना शुरू करते हैं, अब देखिएगा जब भी गोल लकड़ी होगी तो इसे मैथमेटिक्स की भाषा में क्या कहेंगे, अगर कोई भी गोल चीज है तो उसे हम सिलेंडर कहते हैं, हिंदी में इसे बेलन कहते हैं। तो जो बेलन का आयतन होता है वॉल्यूम, जिसे वी से डिनोट करते हैं, तो बेलन का आयतन होता है पाई R square H. अब इसमें आप देख रहे हैं आर स्क्वायर एच, तो यहाँ पर चूंकि हमें गोलाई पता है टू पाई are और यहाँ पर फार्मूले में हमें आर पता है, तो यहाँ पर आर हमें पता करने के लिए आर यहाँ पर हम क्या करेंगे, रोक लेंगे और टू पाई यहाँ पर नीचे भेज देंगे, तो आर बराबर हो जाएगा सी अपान टू पाई, जहाँ पर सी क्या है, गोलाई है। और देखिएगा तो यहाँ पर पाई, अब यहाँ पर गुणे का निशान लगाएंगे, आर स्क्वायर, are की वैल्यू कितनी है, सी अपान टू पाई, तो यहाँ पर हम रख देंगे सी अपान टू पाई, कितनी बार, दो बार, c upon two pi into h जो है आपका ऐसे ही होगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं पाई से पाई कैंसिल, यहाँ पर हो जाएगा c into c upon two two जब फोर पाई हो जाएगा आपका, इंटू यहाँ पर क्या होगा पाई और इंटू यहाँ पर एच हो जाएगा। अब यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं कि पाई की वैल्यू हमने प्रीवियस वीडियो में बताई थी कितना होता है, पाई की value three point one four. अब यहाँ पर हमने एक चीज बताई है जो ध्यान रखना है कि तेईस सौ चार यहीं से आप डिनोट करेंगे कि तेईस सौ चार कैसे आया। तो जैसा कि हमने बताया था सी गोलाई है, एच ऊंचाई है, और सी को हमने इंच में लिया है और एच को हमने हमेशा फीट में लेते हैं। और जब इससे आपका मान निकल कर आएगा तो उसे हम कहेंगे सी एफ टी, मतलब क्यूबिक फीट, यानी कि घन फीट में निकल कर आएगा। तो घन फीट में निकल कर आएगा और हम जानते हैं कि सी किस में है, इंच में। तो एक इंच जो होता है अगर बारह से भाग कर दें, क्योंकि एक फीट में बारह इंच, तो यहाँ पर जब हम बारह से डिवाइड करेंगे तो ये बन जाएगा फीट में। तो यहाँ पर देखिएगा सी अपान यहाँ पर कितना है फोर, और यहाँ पर एक बार बारह से भाग किया और यहाँ पर दो बार सी है, देखिएगा यहाँ पर दो बार सी है, इसलिए एक बार इसको जब बारह से डिवाइड किया तो ये फीट में बदल गया, दूसरी बार इसको बारह से डिवाइड किया तो फीट में बदल गया इंटू एच। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि पाई पाई की वैल्यू कितनी होती है, इंटू पाई भी है। पाई की वैल्यू जैसा कि हमने बताया थ्री पॉइंट वन फोर, लेकिन एक थंब रूल रूल होता है, उस थंब रूल रूल से जब इसको हम मान इसका अप्रोक्सीमेटली लेते हैं तो यहाँ पर देखिएगा चूंकि ये तीन के पास है, लेकिन थंब रूल रूल से जब निकालते हैं तो फोर आता है इसकी वैल्यू। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, पाई के स्थान पर यहाँ पर फोर रखेंगे। अब जब यहाँ पर बारह गुणे चार, बारह गुणे चार कितनी बार दो, तो यहाँ पर जब पूरा गुणा करेंगे आप बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस को अड़तालीस से जब गुणा करेंगे तो c into H अपान कितना पाएंगे टू थ्री जीरो फोर। तो यहाँ पर c कितनी बार है दोस्तों, c यहाँ पर दो बार है, c into सी, तो यहाँ पर आप c को कितनी बार लेंगे, दो बार, तो यहाँ पर c into सी अपान तेईस सौ चार। अब जो कि फार्मूला आप देख रहे हैं गोलाई c जो कि गोलाई है गुणे गोलाई गुणे ऊंचाई अपान तेईस सौ चार, बस यही आपका फार्मूला कैसे आया आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। चूंकि सी इंच में था इसलिए यहाँ पर फीट में बदलने के लिए इसको बारह बारह से भाग किया और जब इसको गुणा किया तो ये आ गया तेईस सौ चार। तो यही था इसका रीजन कि तेईस सौ चार से आखिर क्यों भाग करते हैं किसी भी गोल लकड़ी का आयतन निकालने के लिए। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।